Good morning, MPS motivators के इस प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। आज हम फिर हाजिर है Maths के इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। आज का जो हमारा टॉपिक है वह है Pie Chart यानी वृत्त आरेख। वृत्त आरेख हम लोग स्टैंडर्ड 8 में तो पढ़ते ही हैं, साथ ही इसका इम्पोर्टेंस होता है हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी। यहाँ तक कि पिछले कुछ सेशन में देखा गया है कि बिहार बोर्ड मैट्रिकुलेशन के एग्जाम में भी एक क्वेश्चन इस पर आधारित होता है, जो कि होता है वस्तुनिष्ठ प्रश्न में, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का topic pie chart. Pie chart वृत्त आरेख। वृत्त आरेख या Pie Chart, जैसे हम पिक्टोग्राफ में पढ़े थे कि कोई भी डाटा का ऑब्जर्वेशन का हम लोग रिप्रेजेंटेशन करते हैं पिक्चर के माध्यम से। बार ग्राफ में हमने पढ़ा था कि डाटा का ऑब्जर्वेशन का रिप्रेजेंटेशन करते हैं बार के माध्यम से, यानी रेक्टेंगल्स के माध्यम से, जिसका इक्वल विड्थ होता है और वैरिंग हाइट होता है। ठीक उसी तरह Pie Chart में हम वृत्त आरेख में पढ़ेंगे डाटा का, यानी किसी भी ऑब्जर्वेशन का रिप्रेजेंटेशन पाई के सेक्टर के माध्यम से। सेक्टर, सेक्टर से जो अवगत नहीं है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है सर्किल चैप्टर का, उसको देखें, सभी इंपॉर्टेंट टर्म का डिफिनीशन उसमें बताया गया। फिर भी बताना चाहेंगे कि सेक्टर यानी आर्क यानी पार्ट ऑफ सर्किल और ये दो रेडियस मिलाकर जो भाग हुआ वह सेक्टर कहलाता है। फ्रेंड्स, हम लोग पिज्जा खाते हैं, बहुत कम खाना चाहिए लेकिन हम लोग खाते हैं तो देखते हैं उसमें वृत्ताकार पिज्जा होता है जिसमें चार टुकड़े किए होते हैं, छह टुकड़े किए होते हैं, जो कि स्लाइस के रूप में होते हैं, वही सेक्टर हुए जो कि इक्वली छह भागों में या चार भागों में बांटे होते हैं। यहाँ पे उसी का हमको जानकारी लेना है और उसके आधार पे पढ़ना है। Pie Chart क्या हुआ? तो Pie Chart अपने डाटा का रिप्रेजेंटेशन हुआ जो कि हम लोग सर्किल के सेक्टर के रूप में करते हैं। Pie Chart का डेफिनेशन इस प्रकार हम दे सकते हैं, the representation of components और observation by the sector of the circle is called pie chart. वृत्त आलेख। वृत्त आलेख में हमें सबसे पहले जानना होगा कि Central Angle क्या होता है, केंद्रीय कोण क्या है। जब तक Central Angle की जानकारी नहीं होगी तब तक हम Pie Chart बनाने में सक्षम नहीं हो पाएंगे। देखते हैं central angle. Central angle is equal to value of the component by sum of values of all the components into 360 degree. जैसा कि हम जानते हैं सर्किल के सेंटर पर टोटल एंगल जो बनते हैं उनका सम 360 डिग्री होता है। तो यहाँ पे जो भी सेक्टर बनेंगे उसमें Central Angle जो होगा उन सभी सेंट्रल एंगल्स को जोड़ेंगे, जितने भी सेक्टर्स हैं उनके सभी सेंट्रल एंगल्स को जोड़ेंगे तो हमें 360 डिग्री प्राप्त होना चाहिए। आइए पहले Central Angle ज्ञात करते हैं, उसके बाद एक Pie Chart बनाते हैं। और इसी क्वेश्चन को आप ध्यान से देखिएगा, उम्मीद करेंगे कि आपका पूरा चैप्टर बढ़िया से बन जाएगा। आइए देखते हैं क्वेश्चन।
यहाँ क्वेश्चन में एक घर बनाने में जिस जिस कंपोनेंट्स की आवश्यकता हुई है उसका परसेंटेज में दिया गया है कि ईंट ब्रिक्स 15%, सीमेंट 20%, स्टील 10%, लेबर यानी मजदूर 25% और मिसलेनियस खर्च 30% माना गया है। यानी कि टोटल दिया गया है कि घर बनाने में जो भी खर्च है उसमें कितना परसेंट किस चीज में खर्च हुआ। तो इसमें हमें Pie Chart बनाना है। तो Pie Chart बनाने के लिए हम क्या करेंगे, Central Angle प्राप्त करेंगे। तो Central Angle ब्रिक का अगर निकालना है तो कैसे निकालेंगे, तो ब्रिक का दिया हुआ है पंद्रह परसेंट, पंद्रह परसेंट और टोटल सम क्या है इसका, जितने भी वैल्यूज दिए गए हैं उनका टोटल कितना है, तो 100, तो 15% बाई 100% इंटू 360 डिग्री, जैसा कि सूत्र से हमें ज्ञात है। Value of the component by sum of all the components into 360 degree. तो यहाँ पे हमें प्राप्त हो जाएगा ब्रिक्स का Central Angle हो जाएगा 54 डिग्री। ठीक इसी तरह हम सीमेंट का भी निकालेंगे, स्टील का भी निकालेंगे, मजदूर का भी निकालेंगे और मिसलेनियस यानी कि विविध जो बाकी रिमेनिंग खर्च है उसका भी निकालेंगे। तो हमें प्राप्त हो जाएगा, चूंकि 20% है खर्च सीमेंट में तो हो जाएगा 20% बाई 100% इंटू 360 डिग्री, जो कि हो जाएगा 72 डिग्री। इसी तरह स्टील का हो जाएगा 36 डिग्री, मजदूरी का हो जाएगा 90 डिग्री और मिसलेनियस खर्च है 30% जो कि हो जाएगा हमारा 108 डिग्री। अब इसे हम Pie Chart के माध्यम से प्रस्तुत करते हैं। इसका स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन आपके सामने दिया गया है। इसी प्रकार से आपको Pie Chart बनाना है। चलिए बनाते हैं। सबसे पहले एक सर्किल बना लेंगे, एक रेडियस लेकर। अपने इच्छा अनुसार कोई भी रेडियस लेंगे और उससे एक सर्किल बना लेंगे। अब सर्किल जो बना है इसमें रेडियस जो है हॉरिजॉन्टली इसे हम सेक्टर बनाना स्टार्ट करेंगे। जो भी एंगल दिया गया है उसको हम बनाते चलेंगे। एक तरफ से बनाएंगे, जैसे 54 डिग्री है तो पहले 54 डिग्री बनाएंगे। यह ब्रिक्स का Central Angle है 54 डिग्री, तो 54 डिग्री बनाएंगे। अब ये जो हमें सेक्टर प्राप्त हुआ जिसका Central Angle 54 डिग्री है, यह ब्रिक्स को रिप्रेजेंट करता है। ठीक इसी प्रकार हम सभी के लिए सेक्टर बनाते चलेंगे। 54 डिग्री के बाद जो यह रेडियस आया है यहाँ पर, यहाँ पे 72 डिग्री बनाएंगे, फिर उसके बाद 36 डिग्री, फिर 90 डिग्री और लास्ट में जो बच गया 108 डिग्री। लास्ट में जो बच गया है 108 डिग्री, इसे बनाना नहीं है, ये अपने आप बच जाएगा।
और अब सबको क्या करेंगे, उसमें इसका नाम लिख देंगे, brick, cement, steel, labour, miscellaneous. और प्रयास कीजिएगा कि सबको अलग अलग कलर से शेड कर दे या फिर पेंसिल से ही अलग अलग तरीका से मार्क कर दे, देखने में बढ़िया लगेगा। इस तरह हम Pie Chart बना लेंगे। दोस्तों, जब भी आप Pie Chart बनाएं, Central Angle जब भी निकाले सबका, तो सबका सम करके देख ले कि Central Angle जो आ रहा है उसका सम 360 डिग्री है या नहीं। यदि Central Angle का सम 360 डिग्री नहीं आ रहा है तो कहीं ना कहीं मिस्टेक है, उसको रीचेक करें और फिर दोबारा से देखकर उसको फिर से बना लें। इस तरह हमने देखा Pie Chart कैसे बनाते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, Pie Chart बनाना सबको आना चाहिए। कभी-कभी Pie Chart बनाया हुआ रहता है और उसके आधार पर हमें कुछ क्वेश्चंस का आंसर देना होता है। जैसे कि यहाँ पर Pie Chart बनाया गया है और इसमें यदि पूछ दिए कि विज्ञान का Central Angle क्या होगा, या फिर जो सेक्टर विज्ञान को प्रदर्शित कर रहा है उसका केंद्रीय कोण क्या है, या फिर सभी का डाटा दिया रहे और सभी का कुछ ना कुछ मार्क्स प्रदर्शित किया गया है, तो साइंस के द्वारा कितने मार्क्स प्राप्त हुए हैं, और दिया रहेगा टोटल मार्क्स 100 या टोटल मार्क्स 200, तब साइंस का मार्क्स कितना होगा। फिगर जब दिया रहे तो या तो आपको Central Angle निकालना रहेगा या फिर उस खास ऑब्जर्वेशन का कंपोनेंट का मान निकालना रहेगा कि कितना है। क्वेश्चन में दिया रह सकता है Pie Chart बनाइए, या Pie Chart दिया रहेगा तो उसके आधार पर कुछ क्वेश्चंस रहेंगे जिनका आंसर देना रहेगा। उम्मीद करते हैं आज का सेशन आपके लिए लाभप्रद हो। यदि फिर भी कोई दिक्कत है तो आप हमें कमेंट करें, मेरे इस व्हाट्सएप पे क्वेश्चन सेंड करें, हम उसको बनाएंगे। और मेरा प्रयास रहेगा कि आपको इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी डाउट ना रहे। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।